दोस्तों, लोकसभा का समय यानी कि चुनाव का समय कुछ महीने बाकी रह गया है। ऐसे समय में विपक्षी गठबंधन हो या सत्ता पक्ष सरकार हो, वो कोई भी ऐसा मौका छोड़ना नहीं चाहते जिससे कि वो सत्ता में आ जाएं। सभी पर लागू है। लेकिन कुछ मौके ऐसे होते हैं कि जिसके बारे में आपको और मुझे बहुत ज़्यादा संजीदगी से सोचना चाहिए या सोचना पड़ेगा। अगर कोई पार्टी सत्ता पक्ष से हो या विपक्षी पार्टी हो, कुछ ऐसे हथकंडे अपनाने लगे कि जिससे आपका और मेरा जानी और माली और देश का सौहार्द बिगड़ जाता है, तो उस समय उस पार्टी का वो हथकंडा खुलना चाहिए, लोगों को उसकी सज़ा वोट के माध्यम से देनी भी चाहिए। मैं आपको लेकर चलूँगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में Shiv Sena Uddhav Thackeray वाली, Uddhav Thackeray ने बड़ा आरोप लगाया कि चूंकि 2024 के शुरुआत में ही श्री रामचंद्र जी का जो मंदिर है अयोध्या में, उसके लिए बसेस और ट्रेनें लगाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि जब दर्शन करके लौट रहे होंगे उस समय कोई भी गोधरा जैसा कांड हो सकता है, पथराव हो सकता है, किसी ट्रेन में आगजनी हो सकती है। चूंकि ये भारतीय जनता पार्टी पे सीधा आरोप है, तो थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखने की ज़रूरत है कि गोधरा कांड क्या था और क्या वाकई कोई भी सरकार इस तरह के हथकंडे अपनाती है, और अगर अपनाती है तो क्या आम जन को इसके बारे में पता होना चाहिए। पहले आप खबर देख लें, Uddhav Thackeray ने क्या कहा। लिखता है अखबार के लोकसभा चुनाव जीतने के लिए करवाया जाएगा गोधरा जैसा कांड, Uddhav Thackeray का बड़ा दावा। अखबार लिखता है कि लोकसभा चुनाव में अब ज़्यादा समय नहीं है, नियमों के अनुसार मई अंत तक नई सरकार का गठन होना अनिवार्य है। इस लिहाज से देखें तो चुनाव में पाँच महीने से भी कम का समय बचा है। इसके लिए देश भर में चुनावी माहौल बनने लगा है। तो एक तरफ जहां एनडीए है बताया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ गठबंधन। इस गठबंधन में कांग्रेस, Shiv Sena, ये तमाम चीज़ें, लंबी खबर नहीं बताता, दूसरे दो, दोनों एक दूसरे दलों पर ज़बरदस्त हमला बोल रहे हैं। इसी बीच महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने BJP और modi सरकार पर ज़बरदस्त हमला बोला है। लिखा यह है कि कुछ समय बाद अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। जलगांव में शिव शिवाजी महाराज की मूर्ति का उद्घाटन करते हुए ठाकरे ने कहा कि कुछ समय बाद अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। मुझे किसी ने बताया कि बाला साहब के जन्मदिन वाले वाले दिन की तारीख भी तय हो गई है। मैं इस बात का स्वागत करता हूं। उन्होंने कहा, लेकिन मुझे इस दौरान एक बात का डर है।
मुझे लगता है कि राम मंदिर के लिए देश भर से लाखों हिंदुओं को बुलाया जाएगा और जब वो लौट रहे होंगे तो गोधरा जैसा कांड करा दिया जाएगा। चुनाव जीतने के लिए रची जाएगी साजिश, ठाकरे ने कहा। राम मंदिर के लिए देश भर से हिंदू बस और ट्रेन से जाए आएंगे। जब कार्यक्रम में शामिल होने के बाद वापस लौट रहे होंगे तब बीच में कहीं गोधरा जैसा कांड हो सकता है, कहीं हमला हो सकता है या फिर कहीं किसी बस्ती में पथराव, आग लगाई जा सकती है, बसों में आग लगाई जा सकती है। ठाकरे ने कहा कि ऐसा करने से पूरा देश एक बार फिर जल उठेगा और फिर वही सब लोग जो उस समय उस समय किया गया था, घरों की होलियां जलाई जाएंगी और वो अपनी राजनीतिक रोटियां सेकेंगे। पहली बात तो ये बयान एक ऐसे शख्स के मुंह से निकल रहा है जो मुख्यमंत्री रहा और 20 साल, 15, 20, 25, 30 साल के करीब भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन का हिस्सा रहा। दूसरी बात दर्शकों, ये एज्यूम किया गया है, लेकिन मैं आपको लेकर चलने चा, चाहता हूं शंकर सिंह वाघेला, वो भी पूर्व चीफ मुख्यमंत्री थे गुजरात के। उन्होंने गोधरा कांड के बारे में जो बातें खोली हैं आप तक पहुंची भी हैं, लेकिन होता यूं है कि जब घर का आदमी कोई होता है ना तो उसका जुर्म छुपा लिया जाता है। मोदी जी लगभग 30-40% लोगों के बीच में कुछ इस प्रकार से मशहूर हो गए हैं कि उन्हें घर का मेंबर ही समझने लगे हैं। उनके बड़े से बड़े जुर्म पर अगर आरोप के मुताबिक सही है तो परिवार के या सदस्य पर्दा डालने का काम करते हैं। गोधरा कांड पर जब शंकर सिंह वाघेला ने इल्ज़ामात लगाए तो आपने उन्हें जेल में क्यों नहीं डाल दिया यदि वो गलत है? उन्होंने साफ कहा कि गोधरा कांड कराया है सिर्फ इलेक्शन को जीतने के लिए। इसके ऊपर बाकायदा कई सारी सीरीज बनी है। हेमंत करकरे से लेकर दुनिया भर के हत्याकांड और बम कांड को देख लीजिए, उनकी परतें खुलती हैं। बल्कि आरएसएस से जुड़े लोगों ने खुद यह खुलासा किया है कि समझौता एक्सप्रेस से लेकर तमाम जगहों पर बम जो है विस्फोट करना है। असीम आनंद को देख लीजिए जाकर, उसका खुद का बयान है। कई सारे आरएसएस के नेता बता चुके हैं टीवी पर आकर कि हमें बम बनाने की और उनको फोड़ने की ट्रेनिंग दी जाती है। अभी एक पत्रकार है लड़का, बड़े अच्छी सीरीज उसने बनाई, सारे के सारे अधिकारियों के बयान उसके अंदर डाले और बताया कि किस प्रकार से pragya ठाकुर जो है उन्होंने किस प्रकार से बम कांड को जो है अंजाम दिया था। लेकिन क्या आपको इन बम कांड के खुलासे का, अगर इसमें ज़रा सी भी सच्चाई लगती है, असर होता है? बहुत बड़े तबके को नहीं होता। चूँकि एक बिरादरी को, एक वर्ग को बिल्कुल दुश्मन बना के पेश कर दिया गया है और ये महसूस करा दिया गया कि हम जो भी कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, आपकी भलाई के लिए कर रहे हैं। नहीं, वो देश की भलाई के लिए नहीं हो सकता। अगर देश में दंगे भड़काए जाएंगे तो मरेगा गरीब, आम आदमी, कारोबार ख़त्म होगा आम आदमी का। गोधरा का कांड हो या भोपाल का कांड हो या मध्य प्रदेश का कांड हो या कहीं का भी औरंगाबाद का हो या कोई भी हो दर्शकों, वो दरअसल नुकसान में जो जाता है वो आम आदमी जाता है। आम आदमी आप और मैं हूँ।
इन नेताओं का कुछ नहीं बिगड़ता है। किसी नेता के बेटे को आपने मरते हुए नहीं देखा है, किसी नेता को आपने फांसी के फंदे पे चढ़ते हुए नहीं देखा है। बड़े बड़े जबरदस्त तरीके के घोटाले निकल गए, साबित भी हो गए, लेकिन बिगड़ता किसी का कुछ नहीं है। लेकिन एक सबसे ज्यादा मरने वाला किसान है जो कर्ज ना देने की स्थिति में फंदे पर झूल जाता है। इनसे गिला नहीं है, इसको एक साइड में रख दीजिए। एपिसोड के आखिरी हिस्से में आपसे बात करना चाहता हूं। इन तमाम चीज़ों को देखा जाए, हम Uddhav Thackeray की इस बात पर कोई मोहर नहीं लगा रहे, वो तो उन्होंने एज्यूम किया है। लेकिन मैं पूछना यह चाहता हूं कि खुदा ना करे, ईश्वर ना करे, भगवान ना करे, अगर ऐसा कोई करा भी देता है तो क्या इतने बेवकूफ़ आप हैं और मैं हूं कि हम उनके लगाई हुई आग के अंदर आग लगाने लगेंगे? आप अपने कारोबार पर, अपने पड़ोस के अंदर जरा सा सा घाटा सहने को तैयार नहीं होते हैं। इतनी अकल तो ईश्वर ने दी है ना। तो फिर इन अनपढ़ नेताओं के, बहुत सारे अनपढ़ नेता भी हैं, इनके परपंच में कैसे आ जाते हैं यहाँ पर हम? अगर ये ऐसी कोई रचना रचेंगे, पुलवामा के बारे में दर्शकों आपको मालूम है कि दो बरस तक तो ये नहीं पता चल पाया आरडीएक्स किस रास्ते से आया है, मरने वाला कौन था, फायदा उठाने वाला कौन था। मैं टीवी जगत में काम करता हूं, मैं आपको बताता हूं, देश का एक बहुत बड़ा मीडिया चैनल है, उसने सर्वे करा रहा था। उस सर्वे कराने के बाद पुलवामा जब हो गया तो उसने अपना सर्वे बदल दिया। उसने कहा पुलवामा के बाद अब बताओ लोग modi के बारे में कितनी बात करते हैं। यानी कि वो टीवी चैनल पहले से ही पुलवामा अटैक होने के बाद इस बारे में सर्वे कराने लगा कि पता करो कि अब लोगों की राय क्या है। कुछ चैनल तो वहां पर अटैक होने के 20 मिनट बाद पहुंच गए, वैसे नहीं पहुंच पाते हैं ये। आपके सामने कितने तथ्य रखे जाएं, क्या इसलिए तथ्य रखने को आप दरकिनार कर देंगे कि वो भारतीय जनता पार्टी से संबंधित है? नहीं, देश के अंदर सौहार्द पैदा करने के लिए मेरी और आपकी चेतना का जागना जरूरी है। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।